हाई फ्रेंड्स आप सभी को मैं नमस्कार आप सभी का रिटेल स्मार्ट इंवेश्टर यूट्यूब चैनल को शौगत है दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के जरिये कैपलिन पॉइंट पर बात करने जा रहे हैं हम लोगों ने लगातार कैपलिन पॉइंट पर धेर सारे वीडियो बनाए थे और हम लोगों ने ये भी एनलाइसिस करनी कोसिस की थी कि क्या कैपलिन पॉइंट एक मुल्टी बैगर स्टॉक हो सकता है अगर हम लोग देखें दोस्तों यहाँ पर देखिये यहां साप साप देखने को मिल रहा है कैम कैपलीन पॉइंट भी नेक्स्ट मल्टी बैगर यह हम लोगों ने 29 जून को वीडियो बनाया था उसके बाद इसमें ब्रेक आउट देखने को मिला था और उसके बाद फिर वीडियो बनाया था बोला था रॉकेट बनेगा अब रॉकेट बन गया तो अब आगे क्या हो सक इस पर भी हम लोगों ने इसके टार्गेट की चर्चा की थी वो टार्गेट क्या थे वह हम लोग इस वीडियो के आगे देखेंगे तो यहां पर हम लोगों ने समय समय पर लगातार कैपलीन पॉइंट पर चर्चाएं की थी डिसकुसन किया था हर डिसकुसन में यही पाया सब्सक्राइब कर ले मैं इस प्रकार के इंट्रेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो एनलेटिकल वे में आप फ्यूवर्स के साथ सेर करता रहता हूं रिटेल स्मार्ट इंविश्टर यूट्यूब चाहूं के माध्यम से और मेरी कोशिस रहती है कि एक आम आदमी की भासा में सारे टेक्निकल टर्म को वाइड करते हुए ऐसी जनकारी आपके सामने प्रस्तुत करों कि आपको सीधे सीधे समझ में आ जाए आ आप सेर के बारे में कुछ जानते हो या नहीं जानते हो आपको टेक्निकल आनालेसिस आता हो नहीं आता हो फंडामेंटल आप जानते हो या नहीं जानते हो इससे कोई मतलब नहीं है मेरी वीडियो आपको समझ में आ जानी चाहिए मेरी कोशिस ही रहती है तो दोस्तों अब आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ही लिया है तो अब हम लोग आगे वढ़ते हैं और कैपलिन पॉइंट के चार्ट को हम लोग देख करके कुछ समझने का कोसिस करते हैं कि आखिर इसमें ब्रेकाउट आही गया है तो आगे क्या हो सकता है तो यहां पर देखिए दोस्तों कि लॉंगर प्रियर्ड में कैपलिन पौाइंट का जो trend है प्राइस trend है वो अपर ट्रेंड में जाच चुका है और कैपलिन पौाइंट के जो प्रीवियस लाइफ कही थे उस अस्थर से काफी उपर निकल चुका है यान इसने breakout दे दिया है और आज ये 950 के level पर closing दिया है तो अब इन अस्तरों से आगे क्या हो सकता है हम लोग इस वीडियो के जरिये और यही समझने की कोशिस करेंगे और इस वीडियो में हम लोग किसी भी तरह के fundamental analysis नहीं करने जा रहे हैं हम लोग सिर्फ और सिर्फ technical analysis की बात करेंगे और यहां से हम लोग आगे क्या हो सकता है उस पर चर्चाएं करेंगें तो चर्चा को दोस्तों आगे बढ़ाने से पहले मैं चाहूंगा कि हम लोगों ने जो 29th June को जो वीडियो अपलोड किया था उसके कुछ portion को हम लोग देख लेते हैं और समझने की कोशिस करते हैं कि उस वीडियो में हम लोगों ने क्या एनलाइज किया था और अब कैपलिन पॉइंट लेबरोटरीज की स्थिति चार्ट पर क्या बन रही है तो चली दोस्तों उस पुराने वीडियो के portion को देखते हैं अच्छे डंग से business को grow कर पा रही है इसके वज़े से सारे parameters काफी अच्छे देखने को मिलने हैं और dividend भी एक company लगातार distribute कर रही है तो यह बहुत ही अच्छी company है और हम लोग यह उम्मीद करें हैं कि इस शेर इन अस्तरों से भी काफी उपर जा करके trade करेगा अब हम लोग चीदे आयाते हैं इसके technical chart पर कि यहां पर क्या इस्तिती बन रही है तो यहां पर हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों कि weekly chart पर यह अपने 200 day jama 100 day jama और 50 day jama से काफी उपर जा करके trade कर रहा है और अभी weekly chart पर यह consolidation के mood पर है यहां पर देखिए consolidate कर रहा है और जिस प्रकार से इसके fundamental strong है दोस्तों हम लोग उमीर करें कि आने वाले समय में इसमें इन अस्तरों से भी उपर कि और breakout होता हुआ हम लोग देख पाएंगे और जो immediate हम लोगों को target देखने को मिल सकता है इस stock म है उसके लिए हम लोगों कुछ resistance and support draw करने पड़ेंगे तो उसको हम लोगों draw कर लेते हैं तो यहां पर देखिए एक हम लोगों ने line खीच लिया तो यह 732 का जो level है दोस्तों यह इस stock के लिए काफे strong resistance का काम करेगा आने वाले दिनों में लेकिन यह इस level को जरूर तोड़ क करके ऊपर निकलने की कुछिस करेगा ऐसा हम लोग पूरे विश्वास के साथ का सकते हैं अब दोस्तों जब यह तोड़के ऊपर जाएगा तो यह stock कहां तक जा सकता है तो इसके लिए हम लोगों को further और कुछ technical support and resistance draw करने पड़ेंगे उसके बाद चिर हम लोग वापस इस पर चर्चा करेंगे हम लोगों ने दोस्तों स्क्रीन पर support and resistance draw कर लिया और इस पर जो स्थिती निकल करके आ रही है दोस्तों उस हिसाब से कैपलीन पॉइंट एक multi-bagger stock हो सकता आने वाले दिनों में और जो इसका immediate target देखने को मिल रहा है वो तक्रिवन 1100 के आसपास देखन पॉइंट पर जब वीडियो बनाया गया था उस समय यह तक्रिवन 662 रूपीज पर यह trade कर रहा था और अगर चार्ट में स्थिती समयनिक कोशिस करें तो उस समय चार्ट में यहां पर था यह देखे यह हम लोगों ने यहां पर round कर दिया इन ही अस्तरों पर यह trade कर रहा थ और दोस्तों मैं लगातार अपने वीडियो के मादम से आप लोगों को बताता रहा हूं कि जिस भी fundamentally strong stock में इस प्रकार के pattern बनते हैं वो काफी interesting pattern होता है जब भी यह pattern बनेगा तो उसके बाद उसमें तगड़ा breakout देखने को मिलता है ऐसा मैं अपने सारे वीडियो में बताता रहता हूं और ऐसा ही कैपलिन पॉइंट के चार्ट पर भी बन रहा था और इसमें काफी strong breakout दिया है और अपने lower level से काफी उपर निकल गया है अब दोस्तों अब क्या हो सकता है तो इसके लिए हम लोगों कुछ support and resistance ड्रॉ करने होंगे उसके बाद फिर हम लोग फर्दर इस और अभी ये काफी कम समय में 950 के target पर पहुंच चुका है तो 1100 का target ये कभी भी achieve कर सकता है लेकिन 1100 के target के बाद और इसमें कौन से target देखने को मिल सकते हैं उस पर भी हम लोग चर्जा कर लेते हैं दोस्तो हम लोगों ने weekly chart के उपर कुछ support and resistance ड्रॉ कर लिये हैं और आप इस support and resistance को clearly देख पा रहे हैं तो अब यहाँ पर क्या स्थिति बन रही है तो हम लोग दोस्तो देख पा रहे हैं कि 933 का जो लेवल था वो Kaplan Point Laboratories के लिए काफी strong resistance का काम कर रहा था और यह stock इस अस्तर से उपर जा करके बंद हुआ है यानि कि अब 933 का जो लेवल है Kaplan Point Laboratories के लिए strong support का का काम करेगा तो target कहां तक देखने को मिल सकते हैं दोस्तो तो दोस्तो target जो अब निकल करके आ रहा है हम लोगों के सामने वो तक्रिबन 1398 रुपीज का देखने को मिल रहा है यानि कि यह stock तक्रिबन 1400 के अस्तर पर जाने की छमता अब बना चुका है जिस प्रकार से इसमें तेजी चल र और यह जो दोस्तो 1400 का target है यह भी हम लोग कुछ महिनों बाद आता हुआ इस stock में अवसे देख पाएंगे ऐसा हम लोग पूरे विश्वास के साथ का सकते हैं चुकि इसके fundamentals काफी strong है और काफी तगड़ा set of numbers लगातार company post करते आया है और आगे भी इसके result सांदार रहने की स aggressive side में हैं और काफी higher side में लेकिन ध्यान दिजिएगा यह target तुरत नहीं आ सकते हैं इस बीच में इसमें काफी उतार और चढ़ाओ भी देखने को मिल सकता है ऐसा हम लोग जानते हैं कि share market में कोई भी share लगातार one direction में नहीं चलता है उसमें उच्छाल आता है तो गिरावट भी देखने को मिलती है गिरावट आती है तो उच्छाल भी देखने को मिलता है condition वही रहती है दोस्तों कि fundamentals मजबूत होने चाहिए तो stock लगाता अब ट्रेंड में चलता है चाहिए उसमें कितनी भी गिरावट हो जाए चाहिए कितनी भी उच्छाल देखने को मिले overall trend इसके अपट देखने को मिल सकते हैं तो उमीद है दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो काफी पसंद आया होगा और पसंद आया है तो आप लाइक करना ना भूले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करने और आप मेरे next वीडियो का इंतजार करेंगे दोस करेंगे